नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ketorol dt tablets के बारे में, जो कि एक ब्रांड है जिसके अगर Medicines की बात करें तो इसके अंदर में जो ड्रग होती है वो होती है ketorolac tromethamine tablets. Actually D T का मतलब होता है डिस्पर्जिबल टैबलेट और ये टेन एम जी में आती है और ज़्यादातर पेशेंट में यूज की जाती है मॉडरेट टू सीवियर पेन के लिए। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बारे में इस वीडियो में कि ketorolac tromethamine होती क्या है और इसके यूजेस क्या होते हैं, इसके कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस, साइड इफेक्ट और डोज की बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं ketorol dt या फिर ketorolac tromethamine tablets होती क्या है। दोस्तों यहाँ पे अगर देखा जाए तो ketorolac tromethamine के बारे में तो ये एक प्रकार की non steroidal anti inflammatory medicine होती है जिसको हम लोग N S A I D भी कहते हैं, जो कि पायरेलो पायरल एंटी N S A I D है। एंड uh, अगर यहीं पे थोड़ा सा डिटेल में हम लोग देखें तो ये एक प्रकार की गुड एनाल्जेसिक होती है but weak anti inflammatory antipyretic activity वाली मेडिसिन होती है। यहाँ पे एक थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है और वो ये है कि ये जो है यहाँ पे बिग नहीं होगा, ये वीक होगा। Weak anti inflammatory and antipyretic activity वाली मेडिसिन होती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो ये इसका काम कैसे होता है, मतलब ये कैसे काम करती है, तो बाकी के N S A I D जिस तरह से कार्य करते हैं वैसे ये भी करती है। यानी वो सारे जो केमिकल मैसेंजर होते हैं जो कि पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये ketorolac tromethamine उसको नष्ट करने का काम करती है, उसको इनहिबिट करने का काम करती है। जैसे अब यहाँ पे देखें तो प्रोस्टाग्लैंडिन जो है, तो प्रोस्टाग्लैंडिन एक प्रकार की ऐसा केमिकल है जो कि बॉडी के अंदर पेन को स्टिमुलेट करता है, तो पेन कम हो तो प्रोस्टाग्लैंडिन को इनहिबिट कर देना चाहिए और ये काम करती है ketorolac tromethamine. तो इस तरह से इसका मोड ऑफ एक्शन होता है कि ये सारे पेन के जो मैसेंजर होते हैं उनको ये ब्लॉक करती है, उनको इनहिबिट करती है। नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ें और बात करें ketorolac tromethamine के ब्रांड्स की, तो जैसा कि हम लोग एक्चुअली में ketorolac dt tablets ही देख रहे हैं आ, या ketorol dt tablet ही देख रहे हैं, लेकिन इसके अलावा भी इसकी बहुत सारी ब्रांड्स हैं, बहुत सारी। अब आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपको आसानी से मिल जाती है। जैसे ये ketorol dt के नाम से आती है एंड कीटोस्कैन टेन डी टी के नाम से आती है एंड भी इसके बहुत सारे और भी मार्केट में ब्रांड मिल जाएंगे, जो भी आप लेना चाहें आप ले सकते हैं। दोस्तों फिर से मैं बता दूं आपको, डी टी का मतलब होता है डिस्पर्जिबल टेबलेट, यानी कि ऐसी टेबलेट जिसको पानी में डाल दे तो ये तुरंत घुल जाती है। ये एक अनकोटेड टेबलेट होती है। नेक्स्ट अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया इसके यूज़ के बारे में कि जो इसका यूज़ होता है ये एक मॉडरेट टू सीवियर पेन में किया जाता है, यानी कि मध्यम पेन से लेकर के ज़्यादा पेन में इसका यूज़ किया जाता है। तो एक्चुअली अगर देखा जाए तो इसका यूज़ हम लोग पोस्ट ऑपरेटिव पेन में करते हैं। पोस्ट ऑपरेटिव पेन का मतलब होता है कि जैसे जो सर्जरी होती है, सर्जरी के बाद जो पेन होता है वहाँ पर ketorolac tromethamine का यूज किया जाता है उसको ठीक करने के लिए। वहीं ये musculoskeletal pain में भी इसका यूज किया जाता है। You know musculoskeletal pain का मतलब होता है कि आपके हड्डियों में, आपके मांसपेशियों में जो पेन होता है, अगर वो पेन बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पे हम लोग ketorolac tromethamine का यूज करते हैं। एंड मोस्ट कॉमनली ये मेडिसिन जो होती है toothache में दी जाती है, क्योंकि आपके दांतों का दर्द बहुत ज़्यादा होता है तो ऐसे कंडीशन में दांतों के दर्द को सही करने के लिए ketorol dt tablet ही दी जाती है। अगर आप ध्यान दें तो आपको कई बार ये मेडिसिन मिली होगी। इसके अलावा भी बहुत सारी मेडिसिन होती है, जैसे कि हमने पहले भी वीडियो बनाया था, पायरोक्सिकैम जो टैबलेट्स होती हैं वो भी दी जाती हैं डेंटल पेन में, toothache में, पर ज़्यादातर ये मेडिसिन यूज की जाती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें इसकी डोज की, तो अगर ये इसका इंजेक्शन भी आता है एक्चुअली, पर हम लोग इंजेक्शन की तो बात नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम टैबलेट की बात करें तो ट्वेंटी एम जी टैबलेट्स जो होती हैं वो पर डे यूज करने के लिए पेशेंट में दी जाती हैं। यानी कि टेन एम जी की टैबलेट आती है तो दिन में दो बार आपको यूज़ करना होता है, सुबह शाम, अगर पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है उस टाइम पे। एंड मैक्सिमम डोज की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो मैक्सिमम डोज होती है फोर्टी एम जी डेली की, मतलब पर डे की आपकी फोर्टी एम जी की डेली डोज होती है मैक्सिमम डोज, मतलब ट्वेंटी एम जी आप एक बार में ले सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन है उस टाइम पे और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिर इंजेक्शन दिया जाता है। तो इंजेक्शन ज़्यादातर वन एम एल का जो इंजेक्शन आता है उसमें थर्टी एम जी की पोटेंसी होती है। आ, बाकी वो हमेशा सीवियर पेन में दिया जाता है। बाकी नॉर्मल पेन के लिए या फिर थोड़ा मॉडरेट पेन के लिए हम लोग टैबलेट का यूज करते हैं, जो कि ये है। दोस्तों यहाँ पे क्योंकि जब डोज की हम लोग बात कर रहे हैं तो यूज करने के तरीके की बात कर लें तो ये एक एक डिस्पर्जिबल टैबलेट है, एक डी टी टैबलेट है, तो इसका यूज़ हम लोग पानी में घोल के करते हैं। जैसा कि आप देखेंगे ध्यान से टैबलेट के ऊपर लिखा हुआ है, लिखा हुआ रहता है कि आपको ये फाइव एम एल वाटर में घोल के पीना होता है, पर आप चाहें तो एक गिलास पानी में भी इसको घोल के पी सकते हैं। एक्चुअली गिलास नहीं, एक कप पानी में इसको आराम से आप डाल दीजिए, टैबलेट घुल जाएगी, आप उसको पी लीजिए। डिस्पर्जेबल टैबलेट ऐसे ही खाई जाती हैं, लेने का यही सही तरीका होता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें ketorolac tromethamine के कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस की, किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, तो पहली चीज़ तो अगर आपको एन एस ए I D से हाइपर सेंसिटिविटी है, एलर्जी है, तब आप अपनी इस मेडिसिन को ना लें, डॉक्टर को ज़रूर बताएं। एंड अगर आपको कोई Renal and hepatic problem है, क्योंकि ये एक पेन किलर है जो कि एक हाई लेवल की पेन किलर है, तो आपके किडनी को और आपके आपके लीवर को ये ज़रूर प्रॉब्लम करेगी, आ, उसको डिसफंक्शन करेगी। इसलिए अगर आपको पहले से ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप इसका यूज़ ना करें, और करें तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, उनसे ज़रूर बताएं। बच्चों में ये टैबलेट यूज़ नहीं करनी चाहिए और प्रेगनेंसी के अंदर में ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो सकती हैं, तो बिना डॉक्टर की सलाह के कभी भी ये मेडिसिन ना लें प्रेगनेंसी के अंदर में। और कभी भी जो लेबर पेन होता है यानी डिलीवरी का जो पेन होता है वहाँ पर ketorolac tromethamine का यूज़ नहीं किया जाता है। और अगर बात करें बड़े लोगों की, जो थोड़ा सा एजेड लोग हैं, elder person हैं, उनमें कुछ कॉशंस के साथ में ये मेडिसिन यूज़ की जाती है। एक्चुअली थोड़ा सा स्पेलिंग अन्य शब्द मिसप्रिंट हो जाते हैं, आप मेरी बातों पर ध्यान दीजिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये है कॉशंस के साथ में आपको बड़े लोगों में ये टैबलेट यूज़ करनी चाहिए। नेक्स्ट और लास्ट स्लाइड में हम लोग बात कर लेते हैं कुछ ketorolac tromethamine या ketorol dt tablets के कुछ साइड इफेक्ट की, कि क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो पेट में आपके अल्सरेशन काज हो सकता है, यानी कि पेट में अल्सर हो सकता है, एंड Gastric bleeding की शिकायत भी कभी कभी देखने को मिलती है। अगर आप वैसे दवा को निगल लेते हैं तो उस टाइम पे अल्सर, ब्लीडिंग, ये सारी शिकायत देखने को मिलती है। इसी वजह से डिस्पर्जेबल टैबलेट को आप बिना घोले ना खाएँ। एंड नॉजिया एंड वोमिटिंग की शिकायत भी देखने को मिलती है अगर आप लंबे समय तक यूज करते हैं। आपको Dyspepsia हो सकता है, यानी कि पेट में आपको गड़बड़ी हो सकती है। नेक्स्ट हम लोग वीडियो बनाएंगे बहुत सारे ऐसे शब्द पर जो शब्द बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं हमारे लिए। नेक्स्ट Edema हो सकता है, यानी कि शरीर में स्वेलिंग हो सकती है। Drowsiness देखने को मिलता है, यानी चक्कर आ सकता है। Diarrhoea हो सकती है। एक्चुअली Diarrhoea की भी कभी कभी शिकायत देखने को मिलती है। एंड Gastric pain भी, मतलब पेट में आपको दर्द महसूस हो सकता है जब आप डायरेक्टली बार बार दवा को निगलते हैं तो, ठीक है। एंड हेडेक एंड स्वेटिंग भी हो सकते हैं, यानी पसीना भी आ सकता है और सर में दर्द रह सकता है। uh, तो दोस्तों ये था कुछ साइड इफेक्ट ketorolac tromethamine या ketorol dt tablets का। और आज का ये था वीडियो। अगर वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि कभी भी अपने मन से दवा आप यूज़ ना करें, क्योंकि बहुत सारी दवाएं आपके लिए नहीं होती हैं और वो आपको नहीं पता होता है, वो केवल डॉक्टर ही बता सकता है। तो अपने आप को डॉक्टर से संपर्क करें और डॉक्टर से अपनी प्रॉब्लम्स बताएं। वो जैसे दवा कहते हैं आप वैसे दवा ही लें। इन्फॉर्मेशन के लिए इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियोस देख सकते हैं, आप आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं, बट कभी भी खुद से आप मेडिकेशन यूज़ ना करें। कुछ Medicines होती हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सारी मेडिसिन का आप यूज़ नहीं कर सकते। तो पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करना। Thank you.